vikram vedha के हिंदी रीमेक में shahrukh khan और saif ali khan को क्यों कास्ट किया जा रहा है? क्या saif ali khan निगेटिव रोल निभाएंगे? फिल्म की कहानी क्या होगी? नमस्कार दोस्तों, मैं गरिमा सिंह और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, साउथ की सुपरहिट फिल्म vikram vedha की हिंदी रीमेक लंबे समय से चर्चा में है। खबर थी कि इस फिल्म की रीमेक में shahrukh khan नजर आएंगे, वो भी निगेटिव किरदार में। लेकिन ताज़ा रिपोर्ट्स की अगर माने तो vikram vedha की हिंदी रीमेक में आमिर खान और saif ali khan फाइनल हो चुके हैं। फिल्म में आमिर खान जहां निगेटिव किरदार में नजर आएंगे तो saif ali khan एक पुलिस वाले की भूमिका निभाएंगे। तमिल में बनी इस सुपरहिट फिल्म vikram vedha ने काफी तारीफें बटोरी। इस फिल्म के मुख्य किरदारों में नजर आए थे आर माधवन, जो कि एक अच्छे पुलिस अधिकारी थे, जबकि विलन का रोल निभाया था विजय सेतुपति ने। दोस्तों, विजय सेतुपति वाला रोल ही आमिर खान को ऑफर किया गया है। वहीं हिंदी में इस फिल्म को नीरज पांडे प्रोड्यूस करेंगे, जबकि निर्देशन का जिम्मा ओरिजिनल फिल्म के निर्देशक यानी कि गायत्री Pushkar को ही दिया गया है। कोई शक नहीं कि ये एक्शन क्राइम थ्रिलर धमाकेदार फिल्म साबित होगी। लाल सिंह चड्ढा के बाद ये आमिर खान की दूसरी रीमेक फिल्म होगी। आपको बता दें कि फिलहाल फिल्म के प्री प्रोडक्शन पर काम शुरू हो चुका है। फिल्म दो हज़ार बीस मार्च तक फ्लोर पर भी आ जाएगी, क्योंकि दोनों ही स्टार्स फिल्म के लिए हामी भर चुके हैं। बहरहाल अब हम इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार करेंगे। तो दोस्तों, आप कितना एक्साइटेड हैं इस फिल्म को लेकर, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.